Welcome to my YouTube channel MSA exams. चलिए दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्तों, शिक्षा जगत की एक बड़ी अपडेट लेकर के आए हैं और यह मामला है stet 2011 से जुड़ा हुआ, जिसमें कि 2016 और 2019 तक जो बीएड किए थे उन लोगों को मौका दिया गया था, क्योंकि अनट्रेंड की भी पहले एग्जाम में सम्मिलित होना होता था। तो चलिए दोस्तों, आज का क्या है अपडेट इसको देखते हैं, उसका पूरा जानकारी देंगे आपको शिक्षा जगत के बारे में। पटना हिंदुस्तान ब्यूरो। राज्य भर की नियोजन इकाइयों में पटना को छोड़ चल रही छठे चरण के तहत माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षकों की नियुक्ति में 2016-18 तथा 2017-19 सत्र में बीएड की डिग्री लेने वाले डिग्री लेने वालों की नियुक्ति प्रक्रिया पर शिक्षा विभाग ने तत्काल प्रभाव से हाईकोर्ट की अगली सुनवाई तक रोक लगा दी है। यह रोक राकेश कुमार बनाम राज्य सरकार एवं अन्य के मामले में दायर एलपीए के एलपीए पर पटना हाईकोर्ट के 15 सितंबर के आदेश के अनुपालन में लगाई गई है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक ने इसको लेकर आदेश जारी किया है। उन्होंने अपने आदेश में कहा है कि इस श्रेणी के अभ्यर्थी यदि अंतिम रूप से चयनित हों तो उनको नियुक्ति पत्र नहीं दे। शिक्षा विभाग ने 15 सितंबर को ही दूसरे संव्यवहार संव्यवहार के तहत नियोजन कार्यक्रम जारी किया था। इसके तहत बुधवार 28 सितंबर को नियुक्ति पत्र बंटना है। अब विभाग ने कहा है कि 2016 से 2019 तक बीएड करने वालों वाले अर्थात वैसे अभ्यर्थी जो 13 जनवरी 2020 और 31 जनवरी 2020 के विभागीय आदेश से आच्छादित हैं, उनके नियोजन पर अगली सुनवाई तक रोक रहेगी। हालांकि इन्हें छोड़कर अन्य अभ्यर्थियों को बुधवार को ही नियुक्ति पत्र दिए जाएंगे। चूँकि दोस्तों सातवें चरण की बहाली आनी है और सातवें चरण से पहले छठे चरण को कंप्लीट होना है और उसको लेकर के देख सकते हैं यहाँ पर हर बार ऐसा ही होता है कि नियुक्ति पत्र से दो दिन पहले या एक दिन पहले रोक लगा दी जाती है। आज होना था नियुक्ति पत्र का वितरण। छठे चरण के शिक्षक नियोजन को लेकर हाईकोर्ट के आदेश पर विभाग ने 26 सितंबर 2019 को एक निर्देश जारी किया था। चूँकि इस नियोजन में 2011 stet उत्तीर्ण ट्रेंड व अनट्रेंड अभ्यर्थी सहभागी हैं और इसका रिजल्ट 2012 में आया था। 2019 जुलाई में आए नियोजन विज्ञापन में कहा गया था कि रिजल्ट के अगले पाँच साल में बीएड करने वाले stet उत्तीर्ण अप्रशिक्षित अभ्यर्थी भी आवेदक होंगे। पटना में कोर्ट के आदेश से ही बीएड उत्तीर्णता का वर्ष 2019 तक पहुंच गया। फिर 2016 से 19 तक बीएड करने वालों का भी आवेदन लिया गया। एलपीए में इन्हीं आवेदक पर आपत्ति है। इस पर गुरुवार को सुनवाई है। जितने भी आप देखेंगे न्यूज़पेपर आज कटिंग इसी से भरा हुआ है। 2016 से 2019 तक बीएड करने वालों के नियोजन नियोजन पर रोक, यानी कि नियुक्ति पत्र पर रोक लगा दी गई है। और ऐसा हर बार हो रहा है दोस्तों, जैसा कि पिछले लास्ट टाइम भी जब इसका छठे चरण की जब नियुक्ति हो रही थी, छठे चरण वाले को जब प्राइमरी वाले को और मिडिल स्कूल वाले को जब नियुक्ति पत्र मिल रहा था, उस वक्त भी दो दिन पहले हाई स्कूल वाले को ही मिलना था, उस वक्त भी इसको रोक लगा दिया गया था और फिर आज के डेट में यहाँ पर भी यही देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से ये जो छठे चरण है ये कब तक चले कुछ पता नहीं। और ये जो सरकार जो शेड्यूल जारी करवाती है न्यूज़पेपर वालों के माध्यम से, वो भी एक दिखावा है, छलावा है और कुछ नहीं है इससे ज़्यादा। आगे देख सकते हैं, STET के बाद बीएड करने वालों की नियुक्ति पर नियुक्ति पत्र देने पर रोक। पटना, राज्य में छठे चरण के तहत जिला परिषद नियोजन इकाइयों में माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक पद के लिए चयनित वैसे अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र देने पर रोक लग गई रोक लग गई है जो 26 सितंबर 2019 या उसके बाद बीएड की परीक्षा उत्तीर्ण हुए हैं। दरअसल छठे चरण के माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक उच्च माध्यमिक शिक्षक के पद पर नियोजन हेतु शिक्षा विभाग के आदेश ज्ञापक तैंतालीस तेरह जनवरी 2020 एवं ज्ञापक 105 31 जनवरी 2020 के कार्यान्वयन पर पटना उच्च पटना उच्च न्यायालय में एलपीए दायर किया गया है। न्यायालय ने उक्त दोनों आदेश से आच्छादित अभ्यर्थी के नियोजन की कार्रवाई पर अगली सुनवाई की तिथि तक स्थगन का स्थगन का आदेश दिया है। दोनों आदेश का संदर्भ stet 2011 में सम्मिलित वैसे अप्रशिक्षित अभ्यर्थियों से है जो stet तो 2011 में उत्तीर्ण हुए हैं और कालांतर कालांतर में विभिन्न सत्रों में बीएड की परीक्षा उत्तीर्ण हुए से संबंधित है। वादीगण द्वारा 26 सितंबर 2019 को आधार मानकर बीएड की परीक्षा उत्तीर्ण करने के आधार पर आधार पर छठे चरण की नियोजन प्रक्रिया में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों पर आपत्ति की है। इसके मद्देनज़र ऐसे अभ्यर्थियों को सुनवाई की अगली तिथि तक नियुक्ति पत्र देने पर रोक लगाई गई है। रोक लगाई गई है। इससे संबंधित आदेश शिक्षा विभाग के विशेष सचिव सह माध्यमिक शिक्षा निदेशक मनोज कुमार के मनोज कुमार के हस्ताक्षर से जारी हुआ है। उल्लेखनीय है कि राज्य में छठे राज्य में छठे चरण के तहत जिला परिषद नियोजन इकाइयों में माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षक पद के लिए चयनित अभ्यर्थियों को 28 सितंबर को नियुक्ति पत्र बंटने थे। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे ही नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी होने की बात आती है, वैसे ही कोई ना कोई व्यवधान उत्पन्न हो जाता है। जैसा फील हो रहा है अभी कि शिक्षा विभाग जानबूझ करके अपने से खुद किसी को पैसा दे करके तैयार करते हैं और उसको केस दायर करवाते हैं या फिर एलपीए दायर करवाते हैं ताकि इसको किसी तरीके से खींचा जाए, क्योंकि जब छठा चरण कंप्लीट होगा नहीं तो सातवां चरण शुरू होगा नहीं। और अभी हाई स्कूल वाला चल रहा है, उच्च माध्यमिक और उच्च माध्यमिक का बहाली चल रही है, तो और पहले भी बोल दिया है कि अभी जो सातवां चरण शुरू होगा तो पहले हाई स्कूल वाला यानी कि उच्च माध्यमिक प्लस टू वाले एसटीटी की बहाली होगी। तो ये एसटीटी की बहाली ना ख़त्म होगी ना आने वाले टाइम में शुरू होगी। अब ये जो कोर्ट का चक्कर है, पहले फैसला फैसला देगा, फिर रिजर्व करेगा, फिर उसको दो महीना तीन महीने के बाद सुनाया जाएगा। तो ये एक लंबी प्रक्रिया खींचने वाली है और सरकार इसके लिए पहले से ही तैयार रहती है, क्योंकि एक दिन पहले नियुक्ति पत्र देने से पहले एक दिन पहले रोक लगाना ये कहाँ कैसा कैसे न्याय संगत है, कैसे न्याय संगत हो सकता है बताइए। सर दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।